हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। दोस्तों, जैसे कि आपको पता, Master Reasoning बुक का पूरा सॉल्यूशन कर रहे हैं। दोस्तों, काफ़ी स्टूडेंट का कमेंट था कि सर हमारे यूपी पुलिस का reasoning का जो syllabus होता है उसको बता दीजिए दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपका एक एक डाउट क्लियर करने वाला हूँ, वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखना, ठीक है। तो दोस्तों जब भी यूपी पुलिस की नई वैकेंसी आती है या दोस्तों आप यूपी पुलिस के ऑफिशियल साइट पर जाकर जब syllabus देखते हैं तो आपको reasoning का ये syllabus देखने को मिलता है दोस्तों, ठीक है। आप इसको अच्छे से देख लीजिए। जब भी आप ऑफिशियल साइट पर जाएंगे या वैकेंसी आएंगी दोस्तों, तब आपको syllabus में reasoning के ये दिखाता है, ठीक है। अगर स्टूडेंट इन chapter को पढ़ेंगे, कुछ के तो बिल्कुल समझ में नहीं आएगा ये chapter मिलेंगे कहाँ, कौन सी बुक में ये chapter होते हैं दोस्तों, ठीक है। और असलियत में जब वो एग्जाम में जाते हैं तो उनको कुछ और ही देखने को मिलता है, ठीक है। मान लो वो इसको पढ़ने लगे syllabus को, तो मुझे बताएंगे आप पूरा syllabus पढ़ सकते हैं, क्या इसमें कहीं अंग्रेजी वर्णमाला लिख रहा है, इंग्लिश अल्फ़ाबेट कहीं लिख रहा है, क्या दोस्तों इसमें क्रम व्यवस्थीकरण कहीं लिख रहा है, दोस्तों कहीं इसमें बैठक व्यवस्थीकरण लिख रहा है? syllabus में बताओ, क्या इस syllabus में कहीं दिशा दूरी लिख रहा है, क्या इस syllabus में कहीं पासा लिख रहा है, क्या इस syllabus में कहीं कैलेंडर लिख रहा है? आप कहोगे सर नहीं। क्या इन chapter से क्वेश्चन नहीं आते? आप कहोगे सर सभी से आते हैं, पासे से भी आता है और अंग्रेजी वर्णमाला से तो तीन से चार क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो अगर इस syllabus के अकॉर्डिंग जाओगे तो आप तैयारी बिल्कुल नहीं कर पाओगे दोस्तों, ठीक है। क्योंकि इसने क्या कहा है, आप इस syllabus को चैलेंज भी नहीं कर सकते, क्योंकि इसने यहाँ पर दोस्तों, यहाँ देखो इसने क्या बोल दिया यहाँ पर दोस्तों, इसने यहाँ बोल दिया verbal and figure, verbal and figure classification दोस्तों, ठीक है। वर्बल का मतलब क्या हुआ इसका मतलब, वर्बल reasoning जितनी भी है सभी आएगी। इसने किसी एक विशेष chapter का नाम नहीं लिया, इसने यहाँ पर क्लियर कर दिया वर्बल एंड फिगर। फिगर का मतलब क्या बोल दिया इसने, नॉन वर्बल reasoning जितनी भी है दोस्तों कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो इतने बिल्कुल भी बुद्धि मत खो बैठना कि हम तो सर इन्हीं syllabus को पढ़ेंगे, सर यहाँ से क्वेश्चन नहीं आता। सभी में से क्वेश्चन आता है, हो सकता है इस बार ना आए, अगली बार उस chapter से क्वेश्चन आ जाए। हो सकता है इस बार कैलेंडर से क्वेश्चन ना आए, अगली बार कैलेंडर से क्वेश्चन आए दोस्तों। किसी भी chapter को ऐसे छोड़ना नहीं है कि इस chapter से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता दोस्तों, ठीक है। मैं जो आपको syllabus करा रहा हूँ reasoning का, विश्वास रखिए दोस्तों, जब मैं पूरा syllabus कंप्लीट कर दूंगा, आपको पता है तीन chapter रह गए शायद हमारे, कागज़ काटना, कागज़ मोड़ना और एक chapter कथन एवं पूर्व धारणा दोस्तों, ये तीन इंपॉर्टेंट chapter रह गए हैं। फिर इसके बाद दोस्तों नॉन वर्बल में से एक आध आकृति वाला chapter रह गया, उनको मैं सभी को करा दूंगा। जब आप पूरा reasoning syllabus करा दूंगा तो दोस्तों आप छप्पन में से छप्पन करके आओगे, आपको एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो आपको नहीं आता होगा, ठीक है।
अब भी दोस्तों जितनी मैं आपको reasoning करा चुका हूँ अपनी ईमानदारी से, अगर आप एक एक वीडियो अच्छे समझे हैं तो दोस्तों कोई भी प्रैक्टिस सेट उठा लेना यूपी पुलिस का, ठीक है। आपको पता छप्पन अगर उसमें क्वेश्चन है reasoning के तो आप 45 प्लस आज भी लगा रहे होंगे। 45 प्लस दोस्तों reasoning में आज भी लगा रहे होंगे आप, अगर आप एक एक चैप्टर की प्लेलिस्ट अच्छे से बनी हुई है, सभी को अच्छे से देखें तब दोस्तों, ठीक है। बस ईमानदारी से आप ये बताइए, अगर आप सभी चैप्टर को अच्छे से देखें हैं और कोई भी प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं, क्या आप 45 से नीचे जा रहे हैं? दोस्तों कभी नहीं जाओगे। आप विश्वास रखिए, जिस दिन आपका पेपर होगा और जब तक मैं आपकी ऐसी तैयारी करा दूंगा, आप reasoning में नहीं, नहीं मार खाओगे किसी से भी दोस्तों। कहीं भी पढ़ लेना reasoning में आप दोस्तों, यहाँ से अच्छा अगर आपको कहीं मिल जाए तो वहाँ पढ़ लेना, मैं ये नहीं कह रहा मेरे पास ही पढ़ो, जहाँ दोस्तों आपको बेस्ट मिल रहा है वहाँ पढ़ो, पर पढ़ो उसी से जहाँ आपको पूरा syllabus कंप्लीट कराए दोस्तों। आधा अधूरा ज्ञान लेकर कभी एग्जाम में मत जाना, ठीक है। और दोस्तों कुछ स्टूडेंट मैथ की डिमांड कर रहे थे, सर मैथ भी आप करा दो। दोस्तों मेरे पास इतनी सुविधा नहीं है, ठीक है, और मैं आपसे अभी कुछ कह भी नहीं सकता, ठीक है। मेरे पास जैसे ही सुविधा हो जाएगी, फ़ोन लेने की सोच रहा हूँ, मेरे पास पैसे नहीं बन पा रहे हैं तो दोस्तों, ठीक है। सीधी बात ये, मेरे पास पैसे नहीं बन पा रहे हैं। मैं फ़ोन लूँगा अच्छा सा, क्योंकि इसकी स्क्रीन ख़राब है, इससे वीडियो रिकॉर्ड ही कर पाता हूँ मैं, कैमरे के थ्रू इससे वीडियो नहीं बन पाती है दोस्तों, इसलिए मैथ की वीडियो लेट हो रही है। और विश्वास रखिए, मैथ में अपनी तारीफ़ नहीं कर रहा दोस्तों, बट मैथ में आपको ऐसा करा दूंगा, चाहे बच्चे से बस गुणा भाग आनी चाहिए। अगर बच्चे से गुणा भाग आती है तो यूपी पुलिस में 19 का मैथ आता है, अगर कोई अच्छे से समझेगा तो 19 में से 19 लाना कोई बड़ी बात नहीं है, वरना दोस्तों 15 प्लस तो जीरो वाला बच्चा ले आएगा, जो जीरो से तैयारी करेगा दोस्तों, जिस तरीके से मैं पढ़ाऊंगा, विश्वास रखिए मुझ पर बस, ठीक है दोस्तों। अब मैं आपको बताता हूँ syllabus में आपको क्या पढ़ना है reasoning के, ठीक है। जैसे आपने देखा ही होगा दोस्तों, reasoning में तीन भाग होते हैं। कितने भागों में बटी होती है reasoning? तीन भागों में बटी होती है दोस्तों, ठीक है। भाग फर्स्ट होता है दोस्तों वर्बल reasoning, जो उसने डायरेक्ट ही लिख दिया वर्बल, मतलब उसने कह दिया वर्बल में जितने चैप्टर आते हैं कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है, एक विशेष चैप्टर का नाम उसने नहीं लिखा, ठीक है। अब ये नहीं है कि syllabus में क्रम व्यवस्थीकरण चैप्टर नहीं लिखा तो वहां से क्वेश्चन नहीं आएगा, हर साल आता है। अंग्रेजी वर्णमाला नहीं लिखा syllabus में तो ये नहीं है कि अंग्रेजी वर्णमाला से क्वेश्चन नहीं आएगा, हर साल तीन से चार क्वेश्चन मिलते हैं अंग्रेजी वर्णमाला से, ठीक है दोस्तों। उनने इसलिए वर्बल लिख दिया। बताओ अब क्या करोगे, वो तो बोल देगा कि मैंने वर्बल लिखा था, वर्बल reasoning मतलब टोटल चैप्टर जितने हैं, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपसे बता रहा हूँ, इन चैप्टर को नोट कर लेना, एक भी क्वेश्चन अगर इनसे बाहर चले आए तो मुझे आकर चैलेंज कर देना, ठीक है। नंबर एक दोस्तों अंग्रेजी वर्णमाला, ठीक है, यहाँ से तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो हम बहुत अच्छे से कंप्लीट कर चुके हैं दोस्तों। शायद पंद्रह वीडियो लगी थी इस चैप्टर को कंप्लीट करने में, और एक भी क्वेश्चन अगर तुम मेरी वीडियो से बाहर दिखा दो ना किसी भी प्रैक्टिस सेट में, तो दोस्तों मान जाऊँगा आपको, ठीक है। दूसरा, ये चैप्टर हम कंप्लीट कर चुके हैं, यहाँ से भी आप देखोगे तीन से चार क्वेश्चन मिल जाते हैं श्रृंखला से भी, यहाँ से भी दोस्तों क्वेश्चन मिलता है। ये सभी चैप्टर हैं, छठा, सातवां, आठवां, दोस्तों जितने भी टिक कर रहा हूँ सभी चैप्टर हम कंप्लीट कर चुके हैं। प्ले लिस्ट में सभी चैप्टर लाइन बाय लाइन आपको मिल जाएंगे। दिशा एवं दूरी भी हम कंप्लीट कर चुके हैं, रक्त संबंध भी हम कर चुके हैं दोस्तों। अब इनकी प्रैक्टिस भी मैं कराऊंगा आपको, जिससे आपका एक एक डाउट क्लियर हो जाएगा। एग्जाम की डेट तो आने दो, अभी फार्म ऑनलाइन होने दो, आपका syllabus कंप्लीट कराने की मेरी जिम्मेदारी है। आप क्यों टेंशन लेते हो, जितना करा दिया बस इतना अपना कंप्लीट रखो, इतना रक्त संबंध तक। नियम निर्देश चैप्टर हमने अभी कंप्लीट किया है और इस चैप्टर को दोस्तों मैं कल शुरू करने वाला हूँ, ठीक है। इस चैप्टर को मैं कल शुरू करने वाला हूँ। घन घनाभ दोस्तों बहुत कम चांस होते हैं जो यहाँ से यूपी पुलिस में क्वेश्चन पूछा जाता है, बट मैंने कहा था आ भी सकता है दोस्तों, तो घन घनाभ हमने कंप्लीट नहीं किया है, बट लास्ट में मैं इसके क्वेश्चन करा दूंगा जो क्वेश्चन पूछे जाने की ज़्यादा संभावना होती है, ठीक है। पासा हम कंप्लीट कर चुके हैं, घड़ी कंप्लीट कर चुके हैं, कैलेंडर कर चुके हैं, आयु कर चुके हैं, गणितीय कर चुके हैं, लुप्त पद कर चुके हैं दोस्तों। और पहेली में से मैंने ऐसे क्वेश्चन आपको करा दिए जो क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना होती है, क्योंकि यूपी पुलिस में पहेली का क्वेश्चन नहीं पूछा जाता, बट पूछेगा दोस्तों तो उस टाइप के क्वेश्चन मैंने करा दिए, दो चार क्वेश्चन और करा दूंगा एग्जाम टाइम पर, ठीक है। आंकड़ों की ये, ये रह गए हैं चैप्टर दोस्तों, ठीक है। बेनारेख हम कंप्लीट कर चुके हैं। ये दोस्तों अभी तक यूपी पुलिस में नहीं पूछा गया है। आप मुझे इस चैप्टर को बताओ, इसका इंग्लिश में क्या बोलेंगे इसे? इनपुट आउटपुट, ठीक है, क्या बोलेंगे? Input output. जब मुझे बताओ 2016 वाला जो एग्जाम हुआ था यूपीएसआई का, ठीक है, उसके syllabus में क्या इनपुट आउटपुट दिया था? दिया था क्या? नहीं दिया था दोस्तों, बट वहां से 2016 में पहली बार ये इनपुट आउटपुट पूछा गया था। पहली बार दोस्तों नया ये जुड़ा था, उन्होंने डायरेक्ट syllabus में रख, उसमें रख दिया दोस्तों एग्जाम में। बताओ आप क्या कर लोगे, तुम उनसे जाके क्या चैलेंज कर सकते हो उनको, ठीक है। तो इनपुट आउटपुट दोस्तों यूपी पुलिस में आज तक नहीं पूछा गया, बट तुम ये नहीं कह सकते कि आगे को भी नहीं पूछा जाएगा। हो सकता है पांच क्वेश्चन इसके ही आ जाए इनपुट आउटपुट के, मना नहीं कर सकते ना। तो दोस्तों ये भी हमको कंप्लीट करना है, ठीक है। इनपुट आउटपुट, आउटपुट भी हमको अच्छे से कंप्लीट करना है दोस्तों, ठीक है। वर्बल reasoning ये हो जाती है। तो ज़्यादातर दोस्तों हम चैप्टर कंप्लीट कर ही चुके हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। विश्वास रखिए एक चैप्टर भी आपका नहीं छोड़ूंगा, एक एक चैप्टर आपको कराऊंगा।
बस आप मेरे साथ अच्छे से बने रहिए, ठीक है। आप लोग साथ नहीं देते हो बिल्कुल भी, आप साथ दोगे तभी तो कुछ होगा, ठीक है। आगे चलते हैं। भाग टू दोस्तों क्या होता है? नॉन वर्बल रीजनिंग दोस्तों, ठीक है। क्या है भाग टू? नॉन वर्बल रीजनिंग। यहाँ से दोस्तों बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं नॉन वर्बल से, आपको पता होगी, ठीक है। दोस्तों मैंने कितने चैप्टर आपको करा चुका हूँ, ये चैप्टर मैं आपको करा चुका हूँ, क्योंकि मैंने नॉन वर्बल रीजनिंग का भी इतने चैप्टर कराए हैं जहाँ से हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। समान आकृति, दर्पण प्रति हम कंप्लीट कर चुके हैं, जल प्रति हम कंप्लीट कर चुके हैं। यहाँ से दोस्तों एक एक क्वेश्चन बनता है, अगर आपने एग्जाम दिया होगा तो आपको पता होगी, ठीक है। आकृति निर्माण हम कर चुके हैं, आकृति का घूर्णन हम कर चुके हैं, आकृति पूर्ति हम कर चुके हैं, ठीक है। इतने चैप्टर हम कंप्लीट कर चुके हैं। और दोस्तों नॉन वर्बल रीजनिंग के यहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है, विश्वास रखिए यहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है एक एक। आगे चलेंगे, आकृति आकृति अभी हम कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। वर्ग पूर्ति कर चुके हैं दोस्तों। कागज मोड़ना और कागज काटना रह गया, ठीक है। कागज काटना और कागज मोड़ना रह गया, जहां से क्वेश्चन यूपी पुलिस में भी पूछा जाता है, ठीक है। तो दोस्तों इन चैप्टर को मैं आपको किस तरीके से कराऊंगा दोस्तों, इनको मैं कैमरे के थ्रू कराऊंगा, प्रैक्टिकली करके कराऊंगा। तो इसलिए दोस्तों इनकी जो है मैं वीडियो रिकॉर्ड रिकॉर्ड के थ्रू नहीं बना सकता, ठीक है। स्क्रीन रिकॉर्ड करके इनको नहीं समझा सकता क्योंकि आपके समझ में नहीं आएगा दोस्तों, ठीक है। अब मैं जब आप लोग साथ देंगे अच्छे तरीके से, क्योंकि मेरे पास अभी इतने पैसे नहीं हैं जो मैं न्यू फ़ोन ले सकूं दोस्तों। जब न्यू फ़ोन होगा दोस्तों तो उसका कैमरा अच्छा होगा, थोड़ा सा क्वालिटी ठीक होगी, तो वहाँ से आपको प्रैक्टिकली आपको समझाऊंगा, उस तरीके से आपका एक एक डाउट क्लियर हो जाएगा और कभी भी आप कागज़ मोड़ना और काटने में गलती नहीं करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो चैप्टर की टेंशन नहीं लेनी है। और आकृतियों की गिनती दोस्तों इसको भी मैं दो चार दिन में कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। आकृतियों की गिनती को भी दो चार दिन में कंप्लीट करा दूंगा। एक वीडियो तो हम इसकी कंप्लीट कर चुके थे दोस्तों, आकृतियों की गिनती की एक वीडियो हम कंप्लीट कर चुके थे जिसमें हमने रेखाएं गिनी थी दोस्तों, ठीक है। त्रिभुज, आयत, वर्ग में दो से तीन दिन में आपको वीडियो देना शुरू कर दूंगा। अभी थोड़ी सी दोस्तों परेशानी चल रही है जिस वजह से आपसे रेगुलर वीडियो नहीं मिल पा रही है। आगे चलेंगे दोस्तों, और ये चैप्टर आप देख सकते हैं दोस्तों, ये भी मैं आपको कंप्लीट करा चुका हूँ। सन्निहित आकृति दोस्तों, यहाँ से तो क्वेश्चन एक पूछा ही जाता है, आपको सब पता होगा दोस्तों, आपने पहले एग्जाम दिया होगा तब, ठीक है। तो लगभग हम चैप्टर सभी कंप्लीट कर चुके हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, पर मुझको पूरी ही बुक करानी है, एक भी चैप्टर नहीं छोड़ना।
अब दोस्तों आते हैं पार्ट थर्ड होता है ये, ठीक है, भाग थर्ड एनालिटिकल reasoning दोस्तों, ठीक है। इसमें क्या दोस्तों क्वेश्चन, जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मेन चैप्टर कथन निष्कर्ष और कथन एवं तर्क और कथन एवं पूर्व धारणा दोस्तों, बस ये तीन चैप्टर हैं इसमें से जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। बस तीन चैप्टर हैं, और पे आप ध्यान मत दो, और पे ध्यान मत दो दोस्तों। ये तीन चैप्टर हैं जिसमें कथन निष्कर्ष मैं आपको करा चुका हूं दोस्तों। बस ये कथन एवं पूर्व धारणा और कथन एवं तर्क वाले क्वेश्चन मुझे कराने हैं और कुछ भी नहीं कराना दोस्तों, यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो बस यही syllabus है reasoning का, यही reasoning का syllabus है दोस्तों। जो मैं reasoning आपको पढ़ा रहा हूं दोस्तों, विश्वास रखिए आप अगर इसको अच्छे से कंप्लीट कर लेते हैं, एक क्वेश्चन भी कोई भी एग्जाम हो जिसमें reasoning पूछी जाती है दोस्तों बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों बस ये reasoning का syllabus था, ज़्यादा सोचा मत करो, ठीक है, क्या आएगा वो मैंने दिखा दिया आपको। ऑफिशियल साइट पे जब जाओगे यूपी पुलिस की तो आपको इस टाइप का syllabus मिल जाएगा, ठीक है। तो अब तो किसी भी स्टूडेंट को डाउट नहीं होना चाहिए, अब तो किसी को डाउट नहीं होना चाहिए ना। ये syllabus आप देख सकते हैं, ठीक है। इसमें syllabus में आपके कुछ भी पल्ले नहीं पड़ेगा, कुछ भी समझ में नहीं आएगा। वो तो बोल देगा कि मैंने यहाँ लिखा तो था verbal and figure classification, verbal मतलब पूरी वर्बल reasoning आनी है, ठीक है। अब ये, ये नहीं कहेगा कि मैंने उसका नाम नहीं लिखा पासे का तो आप पासा नहीं दोगे। मैंने यहाँ वर्बल लिख दिया, अब वर्बल में तुम्हारा पासा भी आ गया, कैलेंडर भी आ गया, क्रम व्यवस्थीकरण भी आ गया, बैठक व्यवस्थीकरण भी आ गया, दिशा दूरी भी आ गई, बस ये तो बोल देगा साफ साफ। आप क्या करोगे फिर, ठीक है। और इसने फिगर बोल दे यहाँ, मतलब इनने इसमें ही नॉन वर्बल reasoning का पूरा कंप्लीट कर दिया, ठीक है। नॉन वर्बल reasoning पूरी इसमें फिगर बोल के ही कंप्लीट कर दी। तो दोस्तों मैंने आपको अच्छे समझा दिया आपके इसमें syllabus में क्या-क्या चैप्टर आने वाले हैं। पहली बात तो आपको ज़्यादा सोचना नहीं है, मैं हर चैप्टर की प्लेलिस्ट बना देता हूँ, मतलब एक भी चैप्टर ऐसा नहीं होगा दोस्तों जो मैं फालतू कराऊंगा। बिल्कुल एक एक चैप्टर आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं, वही क्वेश्चन मैं कराता हूँ, ठीक है। दोस्तों पूरे यूट्यूब पर आपको ऐसा नहीं मिलेगा जहाँ syllabus वाइज हमको पढ़ने को मिल जाए, ठीक है। तो दोस्तों बस आपसे इतनी सी विनती करता हूँ, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिया करो, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं आप लोग, ठीक है। आप देखोगे तो फिफ्टी परसेंट स्टूडेंट ऐसे हैं जो मेरी वीडियो तो अच्छे से देखते हैं पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। मुझको पता नहीं चलता यार नहीं क्या बात होती है कि वो चैनल को सब्सक्राइब पता नहीं क्यों नहीं करते। और पचास परसेंट ऐसे हैं जो वीडियो देखते हैं और चैनल को सब्सक्राइब किए हुए हैं। मुझे इनका पता नहीं चलता इनको क्या अच्छा नहीं लगता कि पचास परसेंट स्टूडेंट ऐसे हैं जो वीडियो तो देखते हैं पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। ठीक है, तो दोस्तों आपका कुछ नहीं जाता यार, सब्सक्राइब करने में कुछ भी नहीं जाता, बस आप लोग मेरा थोड़ा सा साथ दोगे तो हो सकता है आपको और अच्छा सीखने को मिले और आपका एग्जाम क्रैक हो जाए। ठीक है दोस्तों, मैथ की वीडियो आपकी जल्द आनी शुरू हो जाएगी, बिल्कुल परेशान मत हो, चाहे दो महीने मिले मुझको, मैं कंप्लीट करा कर रहूँगा आपका मैथ दोस्तों, इतना तो करा ही दूंगा दो महीने में, आप पंद्रह प्लस आराम से कराओ दोस्तों मैथ में। ठीक है, कोई बिल्कुल जीरो है कोई दिक्कत नहीं है, बस मैं कहता हूँ गुणा भाग सीख कर रखना, गुणा भाग आपको आने चाहिए दोस्तों, ये मैं आपको नहीं सिखाऊंगा, गुणा भाग तो आपको आनी चाहिए। डायरेक्ट मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करना सिखाऊंगा, किस तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। विश्वास रखिए, आप कितने भी यूट्यूब चैनल हो, किसी पे दस मिलियन सब्सक्राइबर होंगे, किसी पे छः मिलियन होंगे, किसी पर दो मिलियन होंगे। दोस्तों विश्वास रखिए, जो मैं तरीका आपको बताने वाला हूँ, जो बच्चा मन से पढ़ेगा तो कहीं इन छः मिलियन दस मिलियन वालों के पास वो मेरा तरीका नहीं होगा दोस्तों। ठीक है, क्योंकि जो स्टूडेंट जिस स्थिति से गुजरता है उसको सब पता होता है कि बच्चे के क्या चीज़ समझ में आ सकती है और किस तरीके से समझ में आ सकती है दोस्तों। ठीक है, तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगता तो वीडियो को लाइक कर दिया करो। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।